स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Divya Ayurvedic centre BAMS में। फ्रेंड्स, मैं हूं सुनील। हम पढ़ रहे थे Ashtanga Hridaya का 1st chapter ayushkamiye adhyay, जिसका हमने Lecture 1 पढ़ लिया था, जिसके अंदर हमने 10 श्लोक को पढ़े थे। अब इस लेसन, इस Lecture में हम फिर से 10 श्लोक जो बचे हुए हैं उनको पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर में टोटल हमें 20 श्लोक तो याद करने ही करने हैं, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम पूरे चैप्टर की थ्योरी थ्योरी ही पढ़ेंगे, ठीक है। जो श्लोक इंपॉर्टेंट है उनको मैं आपको पहले ही पढ़ा दे रहा हूँ, यही श्लोक आपको याद करने हैं बस, ठीक है। बाकी आप याद कर सको तो पूरे चैप्टर के श्लोक इंपॉर्टेंट है, उनको याद कर सकते हो, ठीक है। तो हम अब पढ़ते हैं नेक्स्ट के 10 चैप्टर श्लोक हमने पढ़ लिया था, अब 11 नंबर का श्लोक हम पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, इसके अंदर 30 चैप्टर्स टोटल हैं Ashtanga Hridaya के बुक में, जो आपको पढ़ने हैं, आपके सिलेबस में है, ठीक है। अगर आपने ये 1st chapter बहुत ही इजीली अच्छे से समझ लिया तो आपको वो 30 चैप्टर्स पढ़ने में बहुत ही आसानी होगी। तो चलिए हम पढ़ते हैं 11 नंबर का श्लोक, ठीक है। तो फ्रेंड्स, 11 नंबर में हम पढ़ने वाले हैं रसों का वर्णन, रस कौन कौन से होते हैं हमारी बॉडी में। तो इसका जो कोटेशन है वो क्या है, रसा स्वाद अम्ल लवण तिक्त उष्ण कषाय। मतलब रस 6 प्रकार के होते हैं हमारी बॉडी में, ठीक है। पहला स्वादु मतलब होता है मीठा, अम्ल मतलब होता है खट्टा, लवण मतलब होता है नमकीन, तिक्त मतलब होता है नीम जैसा, ठीक है, जैसा नीम का स्वाद होता है ना, नीम के पत्ते का, वैसा। उष्ण मतलब हो गया कटु, यहाँ पे उष्ण का मतलब बताया गया है कटु, ठीक है। और यहाँ पे कसाय का मतलब हो गया कसैला, जैसे हरितकी का स्वाद होता है वैसा कसैला, ठीक है। तो हमारे छह कौन कौन से हो गए, छह प्रकार के रस। स्वाद मतलब मीठा, तो यानी हम अगर उस वे में देखें तो मीठा, खट्टा, नमकीन, नीम, कटु का और कसैला, मतलब स्वाद, अम्ल, लवण, तिक्त, कटु, कषाय, ऐसे हम भी ऐसे भी याद कर सकते हैं, ठीक है। अम्ल मतलब स्वाद, अम्ल, लवण, तिक्त, कटु, कषाय, ठीक है, ऐसे भी हम याद कर सकते हैं इनको। तो ये था हमारा 11 नंबर का श्लोक। अब हम देखेंगे 12 नंबर का श्लोक। 12 नंबर का श्लोक है रोगी की परीक्षा, यानी हम रोगी की परीक्षा कैसे करते हैं, ठीक है, कैसे हम पेशेंट को चेक करते हैं। तो पेशेंट को चेक करने के लिए हमें इसमें बताया गया है कोटेशन में क्या, दर्शन स्पर्शन प्रश्न परीक्षेत चा रोगिणम, यानी कि दर्शन, सबसे पहले उसका दर्शन करना है, मतलब उसे देखना है, ठीक है। उसके बाद क्या बताया गया है, उस पर्सन मतलब कि उसको स्पर्श करके आपको चेक करना है, ठीक है। उसके बाद प्रश्न है मतलब आपको उससे कुछ प्रश्न पूछने हैं, और इन्हीं तीन तरीके से आपको परीक्षित मतलब परीक्षा करनी है, किसकी, रोगिणम मतलब रोगी की, ठीक है। रोगी के रोग की परीक्षा आपको ऐसे ही करनी है, दर्शन, स्पर्शन और प्रश्न, मतलब आपको पहले देखना है, फिर उसको स्पर्श करके उसकी चीजों को, जैसे आप नाड़ी परीक्षा करते हो ना, वैसे ही उसको चेक करना है, और उसके बाद उससे पूछना है कि आपको कैसा महसूस हो रहा है, आपको क्या दिक्कत आ रही है, ऐसे प्रश्न करने हैं। तो ये थी रोगी की परीक्षा आयुर्वेद में। इसके बाद बताया है इसके अंदर औषध के भेद, ठीक है। तो शोधनम समनम चेति, शोधनम समनम चेति समासात औषधम दुधा, ठीक है। मतलब औषध के भेद जो हैं वो इसके अंदर आयुर्वेद, तो यहाँ पर हमें औषध के भेद बताए गए हैं। शोधनम समनम चेति समासात औषधम दुधा, मतलब कि जो औषधि है वो दो प्रकार की होती है, एक होती है शोधन और एक होती है समन। समन मतलब क्या होता है, हमारी बॉडी में जो दोष बढ़ गए हैं उनको औषधि देकर शांत करना, तो समन मतलब हो गया दोषों को शांत करना बॉडी के अंदर ही। और शोधन का मतलब होता है जो दोष हमारी बॉडी में प्रकोपित हो गया है यानी बढ़ गया है उसको हम बाहर निकाल देना, ठीक है, अंदर नहीं रखना, उनको अंदर शांत नहीं करते, उनको बाहर ही निकाल देते हैं। और समन में क्या करते हैं, हम बढ़े हुए दोष को बॉडी के अंदर ही शांत करने का उपचार करते हैं, ठीक है। इसके बाद हम देखने वाले हैं शारीरिक दोषों की चिकित्सा। शारीरिक दोषों की चिकित्सा कैसे होती है, तो शरीर जानाम दोषाणाम क्रमेण परम औषधम वस्ति विरेको वमनम तथा तैलम घृतम मधु, ठीक है। तो इसके अंदर आपको ये कोटेशन याद करना है, ये इंपॉर्टेंट भी है। शरीर जानाम दोषाणाम क्रमेण परम औषधम वस्ति विरोको वस्ति विरोको वमनम तथा तैलम घृतम मधु, ठीक है। तो इसका हम एक एक करके हिंदी समझते हैं, एक एक वर्ड की मीनिंग समझते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है शरीर जा नाम दोषानाम, ठीक है, मतलब शरीर से संबंधित जो दोष हैं उसका जो परम औषधम मतलब उत्तम चिकित्सा जो है वो क्रमेण मतलब इस क्रम में है, ठीक है। किस किस क्रम में है, तो वात दोष की जो चिकित्सा है वो हम बस्ती से करते हैं, ठीक है। पित्त दोष की चिकित्सा जो है वो हम घृत का यूज करते हैं उसके अंदर, ठीक है। और जो कफ दोष की चिकित्सा है उसके अंदर हम मधु का यूज करते हैं। यानी ये जो बस्ती विरेको और वमन, जो हम बस्ती और वमन करवाते हैं ये वात दोष में करवाते हैं। और घृत का यूज करते हैं हम किसके अंदर, पित्त दोष की चिकित्सा करने के लिए। और जो मधु है उसका हम उपयोग करते हैं कफ दोष की चिकित्सा करने के लिए, ठीक है। इसके बाद हम देखने वाले हैं मानसिक दोषों की चिकित्सा कैसे करते हैं। तो मानसिक दोषों की चिकित्सा के लिए जो कोटेशन है आपका वो है धी धैर्यम आत्मादि विज्ञानम मनोदोष औषधम परम। मतलब धी धैर्य मतलब कि आपको धैर्य रखना होगा, अपने आत्मादि विज्ञानम मतलब कि अपने का विचार करना होगा, मतलब कि इसके अंदर आपको मतलब कि धी धैर्य मतलब आपको धैर्य के साथ व्यवहार करना है। आत्मादि विज्ञानम मतलब आपका अपना कौन है, आपके लिए क्या करना हितकर होगा, क्या करना आपके लिए अच्छा होगा, ये सब विचार करके आपको काम करना होगा। यही इसका परम औषध ही है, मतलब कि सबसे अच्छी चिकित्सा इसकी यही है मानसिक दोषों की। जैसे आपको कोई टेंशन हो जाती है तो उसके अंदर क्या करना है, आपको धैर्य रखना है, ठीक है, आपका धैर्य नहीं खोना है। अगर आपके साथ कुछ गलत हो जाता है तो आपको धैर्य अपना नहीं खोना है, धैर्य के साथ काम करना है, तो आप मानसिक दोषों की मानसिक दोषों पर विजय प्राप्त कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे अगला जो है वैद्य के चार लक्षण, यानी कि वैद्य में क्या-क्या लक्षण होने चाहिए तो हम उसे वैद्य कहेंगे। तो यहाँ पर जो कोटेशन है वो है दक्षा तीर्थात शास्त्रार्थो दृष्टकर्मा शुचिभिषक, ठीक है, मतलब कि यहाँ पर क्या है, जो शास्त्र शास्त्रों में बताए गए हैं वैद्य के लक्षण वो कौन कौन से हैं, वैद्य कैसा होना चाहिए। तो जो उसकी पहली क्वालिटी बताई गई है वो ये बताई गई है कि वैद्य जो है वो दक्ष होना चाहिए। दक्ष का मतलब होता है चिकित्सा क्रम में कुशल होना चाहिए। उसके बाद बताया गया तीर्थात मतलब तीर्थ होना चाहिए, मतलब आचार्य से या आयुर्वेद शास्त्र से सीखा हुआ हो, मतलब आयुर्वेद शास्त्र को जानता हो, उनके अर्थों को जानता हो किसी आचार्य से। इसके बाद है अगला है दृष्टिकर्मा, मतलब कि चिकित्सा के विधियों को जो अनेक बार देख चुका हो, ऐसा नहीं कि पहली बार में ही उठ के आ गया, यानी कि उसने प्रैक्टिस कर रखी हो, ठीक है, डॉक्टर की, डॉक्टरी की। उसके बाद आता है सूची। सूची मतलब होता है शरीर तथा आचरण से पवित्र होना चाहिए वो, ठीक है। ऐसे जिनके अंदर ये सारे लक्षण पाए जाते हैं उसी को हम भिषक कहते हैं। भिषक का मतलब हो गया वैद्य, यानी कि डॉक्टर, ठीक है। तो डॉक्टर के क्या क्या लक्षण हैं? पहला वो दक्ष हो, मतलब चिकित्सा में कुशल हो। तीर्थात मतलब कि उसने आ, किसी आचार्य से या आयुर्वेद शास्त्र से चिकित्सा ली, मतलब ज्ञान लिया हो। शास्त्र मतलब शास्त्र से ज्ञान लिया हो। दृष्टिकर्मा मतलब कि उसने देख रखा हो चिकित्सा कैसे की जा रही है, ठीक है। सूची मतलब होता है वो पवित्र होना चाहिए अपने शरीर और आचरण से, जिसके अंदर ये चारों चीजें के लक्षण पाए जाते हैं उसे हम भिषक कहते हैं। कौन कौन से? दक्ष, तीर्थ और दृष्टिकर्मा और सूची, ये चार लक्षण हैं। इसके बाद हम देखेंगे औसत द्रव्य के चार लक्षण। तो औसत द्रव्य के चार लक्षण कौन कौन से हैं? बहुकल्पम बहुगुणम संपन्नम योग्यम औषधम, यानी कि बहुकल्पम मतलब कि अनेक रूपों में दिया जा सकता हो जिसे, ठीक है, पीस कर दे सकते हो, गोली के रूप में दे सकते हो, ठीक है, अनेक रूपों में दे सकते हो। बहुगुणम मतलब औसत के सभी गुणों गुण उसमें संपन्न हो, मतलब कि जितने भी औसत के गुण होते हैं वो उस, उस औसत में होने चाहिए। संपन्नम मतलब कि संपन्न हो अपने गुणों में, ठीक है। उसके बाद योग्यम मतलब कि योग्य होनी चाहिए, जो रोगी और देश और रोग इन काल के अनुकूल हो, ऐसे को हम औषधम मतलब औषध कहते हैं। तो हमें इसके चार लक्षण याद करने हैं। औषध के चार लक्षण कौन कौन से हैं? बहुकल्पम, बहुगुणम, संपन्नम, योग्यम, ठीक है, ये चार लक्षण आपको याद रखने हैं। इसके बाद जो अगला कोटेशन है हमारा वो ये है परिचारक के चार लक्षण। परिचारक मतलब कि जो रोगी के साथ रहता है वो कैसा होना चाहिए, उसके अंदर क्या लक्षण होने चाहिए। तो अनुरक्तः, ठीक है, अनुरक्तः सुचिर दक्षो बुद्धिमान परिचारकः, मतलब क्या हुआ कि सूची होना चाहिए। हमने अभी पिछले ही पहले ही देखा था कि वो अपने शरीर और आचरण से शुद्ध होना चाहिए, पवित्र होना चाहिए, उसी को हम सूची कहते हैं, ठीक है। दक्ष होना चाहिए मतलब अपने काम में कुशल होना चाहिए। अनुरक्ता मतलब अनुरक्त होना चाहिए, दूसरों के प्रति बहुत ही अच्छा व्यवहार होना चाहिए उसका। बुद्धिमान मतलब बुद्धिमान होना चाहिए, अगर डॉक्टर नहीं है तो उसे कैसे कदम उठाने हैं इसके लिए उसमें बुद्धि होनी चाहिए। जिसके अंदर ये चारों लक्षण होंगे उन्हें हम परिचारक कह सकते हैं, ठीक है। तो कौन कौन से लक्षण हो गए? अनुरक्ता, सूची, दक्ष और बुद्धिमान, ठीक है, ये चार लक्षण हो गए। इसके बाद अगला कोटेशन है रोगी के चार लक्षण। तो रोगी के चार लक्षण कौन कौन से हैं? आढ़यो रोगी भिषक वस्यो ज्ञापकः सत्ववान अपि। मतलब क्या हुआ? आढ़यो का मतलब, आढ़य मतलब होता है धन जन से संपन्न, जिसके पास धन हो, धन जन से जो संपन्न हो। भिषक वस्यो मतलब जो कि वैद्य के आज्ञा अनुसार औषध व पथ का सेवन करने वाला हो, ठीक है। अगर डॉक्टर कह रहा है ये दवाई इस समय पर लेना तो वो जो लेता हो। ज्ञापका मतलब अपने सुख दुख कहने में सक्षम हो कि मुझे ये दिक्कत है, ये दिक्कत नहीं है, ये ये चीज कहने में सक्षम हो। सत्वमान मतलब क्या हुआ? मानसिक शक्ति से संपन्न हो, ठीक है, मतलब मानसिक रोग उसको ना हो। ऐसे रोगी को हम रो, रोगी कहते हैं जिनके अंदर ये चार लक्षण मिलते हैं हमें, ठीक है, यानी कि जो मानसिक शक्ति से संपन्न हो, ठीक है। आढ़यो रोगी भिषगवस्यो ज्ञापका सत्ववान अपि, मतलब इसका पहला लक्षण हो गया आढ़य, दूसरा लक्षण हो गया भिषगवस, तीसरा लक्षण हो गया ज्ञापक और चौथा लक्षण हो गया सत्ववान। ये चार लक्षण होने चाहिए रोगी के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे हमें इतने ही कोटेशन याद करना था और ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थे। अगर हमें इतने श्लोक याद हैं तो इस चैप्टर में इतने श्लोक भी काफी हैं। इसके बाद आपको थ्योरी पूरे श्लोक की अच्छे से याद होनी चाहिए, बिल्कुल अच्छे से, तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको याद करने का मतलब यहाँ पर यह है कि आपको समझना पड़ेगा। यहाँ पर जैसे मैंने एक एक की हिंदी बताई है कि शुचि मतलब क्या हुआ आयुर्वेद में, शुचि मतलब होता है जो पवित्र हो अपने आचरण से, अपने शरीर से। दक्ष का मतलब क्या हुआ कि उसको ज्ञान हो, ठीक है, दक्ष हो यानी अपने काम में कुशल हो, ठीक है। तो ऐसे ही एक एक वर्ड की अगर आपको मीनिंग पता है तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आपको ये याद हो जाएंगे और हमेशा के लिए ही याद हो जाएंगे। और याद होना भी चाहिए, फर्स्ट चैप्टर आपके बहुत काम आने वाला है, सेकेंड ईयर में भी, थर्ड ईयर में भी, ठीक है। तो इसलिए आप फर्स्ट चैप्टर जो है Ashtanga Hridaya का बहुत ही अच्छे से पढ़िए। तो यहाँ पर हमने श्लोक खत्म कर लिए हैं। अब हम इसकी हिंदी हिंदी एक तरीके से पूरे चैप्टर में क्या है वो हम अगले सेशन में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आपने ये दो सेशन नहीं देखे हैं तो कोई बात नहीं, तीसरा सेशन जो अब ये वाली बात अगर आप सुन रहे हो तो जरूर देखा होगा ये वाला तो, ठीक है, लेकिन आप नेक्स्ट सेशन जरूर देखना, उसके अंदर हम पूरे चैप्टर को करने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Take care friends.